इस़े इसे तो पेच्टो अपको पता है बच्चो आप जानते हो किmist अम लोग कंवर्जन कर रहे हैं किसी आज मेरे पास अभी मैंने आपको मॉर्णिल्ग में भी कंवर्जन कर वा हैं फिर मैं आपको कुछ कंवर्जन कर वा रहा हूं बड़ी इंपोर्टन है तो जो सबसे पहले आप फिनोल लेलो अब इस फिनोल को जिंक डस्ट से ट्रीट करेंगे और आपको बता मैंने सुभा भी आपको बताया था जिंक डस्ट क्या करेगी इस ऑक्सीजन को अपने साथ लेके माइनस जिंक ऑक्साइड निकल जाएगा और पीछे फिनोल से हम कहां बेंसीन पेगए अब बन जीन हमारे पास अगया तो सिंपल इसके अंदर आपने 1-2 डालना है और 2-2 आपको ब Скलोडल दालनाया यह होगी पहली conversion, अब हम second पर चलते हैं, second है जी, chloro-benzen, chloro-benzen to, क्या बनाना, sodium phenoxide, sodium phenoxide, बड़ा important है, यह भी, सबसे पहले chloro-benzen बनाते हैं, क्लो-benzen, अब क्लो-benzen को आप treat कर दो जी, NaOH के साथ, sodium hydroxide के साथ treat कर दो, और बेटा, 623 Kelvin का temperature लेना है, 200 atmosphere का pressure लेना, अब अगर आप इसको करोगे, तो सबसे पहले बेटा, NaCl निकल रिकर आपको, हमने HCl निकाल देना, ONA group यान लगा देना, तो जो हमारा product बनेगा, वो बनेगा बेंजीन, बेंजीन के उपर ONA, तो यह है जी, sodium phenoxide है, और साथ में, HCl बाहरा चाएगे, समझ आ गया, अब जो तीसरी conversion है मेरे पास, वो है जी, chloro-benzene, 2-phenol, कैसे बनाएंगे इसको, सो आईए देख लेते हैं, सो फिनोल के लिए, सबसे पहले में, ख्लोरो-benzene लेनी है, सो सबसे पहले, ख्लोरो-benzene में NaOH डाली है, 623 केल्विन का temperature 200 अट्मसफेर, और यह है क्लोरो-benzene, अब हमारे पास बनेगा, सोडियम फिनोक्साइड, ONA, सोडियम फिनोक्साइड बन गया, अब सोडियम फिनोक्साइड को आप ट्रीट कर दो बेटा, आगे, डैलियूट HCl के साथ, डैलियूट HCl डाल दो, डैलियूट HCl डालोगे, तो क्या होगा बेटा, NaCl बाहर आ जाएगा, NaCl बाहर आ गया, और यह H इदर लगके, इसको फिनोल में कनवर्ट कर देगा, तो अब बन गया है हमारा, फिनोल प्लास NaCl, तो देखा आपने, पहले फिनोल से क्लोरो बेंजीन बनाया, और लास्ट में क्लोरो बेंजीन से फिर से फिनोल बना दिया हमें, सो फिनोल को क्लोरो बेंजीन में कैसे कनवर्ट करना है पहले फिनोल में जिंक डस डालने है जिंक उकसाइड निकल जाएगा बेंजीन फिर सील टूएड डालनी है क्लोरो बेंजीन बन गया इसी तरह क्लोरो बेंजीन से सोडियम फिन उकसाइड कैसे बनेगा क्लोरो बंजीन को NaOH से ट्रीट करना है यह अट्मस्परिक प्रेशर 200 रहेगा 623 कल्विन का टेंपरेचर रहेगा और यह ONA लग जाएगा बंजीन के उपर और NaHCl बहर आ जाएगा और फिर जो लास्ट मैंने आपको करवाई है क्लोरो बंजीन से सोडियम फिनोकसाइड से फिनोल तक कैसे जाना है फैले क्लोरो बंजीन को सोडियम फिनोकसाइड में कनवर्ट करो फिर डलूट HCl डालो तो अपके बास बन जागा फिनोल प्लस NaCl बहर इस प्रोसेस को न जिसमें हम सोडियम फिनोकसाइड से से फिनोल बनाते हैं जब आप डेल्यूट एसीयर डालते हैं इसको बोलते हैं बेटा एसीडिफिकेशन तो यहां लिख देते हैं कि एसीडिफिकेशन तो यह तीन नहीं रियक्षिन होगी अब मेरे पास एक और है आईए देखें कि फोर फोर्थ मेरे पास है बिटा आज आपके लिए इताइल क्लोराइड इताइल क्लोराइड से बनाना है मेरे को इताइल अलकोहल तो बिटा यह तो बहुत एजी है आपको क्लियर होई गया होगा सबसे पहले इताइल क्लोराइड लेलो सी एच त्री सी एच टू सी एल इताइल क्लोराइड अब इताइल क्लोराइड में डाल दो जी कोह और कौन सा कोह एक्वस ठीक है अगर आप अलकोहली कोह डालोगे तो डबल बॉंड बन जाएगा अगर एक्वस कोह डालोगे तो ओच ग्रूप लगेगा ऐसा क्यों होता है क्योंकि क्योंकि जब भी एक्वस के ओएच एक्वस स्लूशन में के वच होता है वह कंप्लीटली डिसोसेट होता तो ठेट सारे ओएच नेकिटिव आइन प्रड्यूस करता है और वह वह नेकिटिव आइन इस सी एल को रिप्लेस कर देते हैं और यहां पर अलकोहल बन जाता है तो की फॉर्मेशन हो गई है सो आइए बना दें तो सी एच त्री सी एच टू ओएच प्लस की सील सो क्या बना इथाईल अलकोहल अब हम पहुंचते हैं फिफ्थ पर फिफ्थ हम्यारे पास हैं मिथाईल ब्रोमाइट मिथाईल ब्रोमाइट से मैंने बनाना है इथेन सो मिथाईल ब्रोमाइट के लिए सिंपल बिटा आपको दो मिथाईल ब्रोमाइट लीजिए यहां पर वुट्स रियक्शन करी आउट होईगी तो च्छ थ्री बियार प्लस टू एन ए प्लस बियार एंड सी एश थ्री ठीक है तो मिथाईल ब्रोमाइट के कितने मॉलेक्विल लेने हैं दो इन दो मिथाईल ब्रोमाइट के मॉलेक्विल में से आप 2-NABR माइनस कर दो और यहां पर आप ले लो जी ड्राय इथर और यह है हमारी वुड्स रियक्षिन तो प्रोड़क्ट बना च्छ थ्री बॉंड च्छ थ्री तो यह बन गया इथेन और साथ में 2-NABR निकल गयर तो समझ आगे हैं अब हम चलते हैं सिक्स्थ बे सिक्स्थ रियक्षिन हमको कह रही है कि मिथाईल क्लोराइट से मिथाईल क्लोराइट से आपको बनाना है इथेन नाइट्राइल कोई नहीं करने दो कि इसका मुठ्था नहीं है कि मोडो का कैसे मुठ्था नहीं है बेग देंगे मार में मिथाईल को राइट से हम बनाएंगे इथेन नाइट्राइल सो इथेन नाइट्राइल यानि हमको CH3CN बनाना है तो आईए कर लेते हैं इसको तो सबसे पहले मिथाईल क्लोराइट लिख लिए थे CH3CN और इसमें हम डाल देते हैं KCN KCN-CN लगया तो CH3CN प्लस KCN तो क्या बना इथेन नाइट्राइल ओके जी तो बच्चों यह मेरी आज की नेम रिक्शन सौरी कनवरजंस थी है तो हम बहुत ठेट सारी कनवरजंस करेंगे ताके आपको कनवरजंड में बिल्कुल परफेक्शन आ जाए और आप सभी कनवरजंस कर चाहों और पेपर में बेटा बोर्ड में हम आपको 5 marks की conversion आई हुई होती है या आपको बेटा 5 marks का आया हुआ होता है नेम रियक्शन तो हमें दोनों चीज़े करनी है ताके हमें दोनों options available हो और जो चीज हमें ज्यादा बैटत आएगी हम वो attempt करने तो आज का lecture यहीं तक stay home stay safe and best of luck study art